रायपूर मौसम विभाग से बड़ी खबर आ रही है सामने कि रायपूर में रात का पारा 13 डिग्री तक उत्रा है अब बढ़ने लगेगी थंडी। राजधानी समेथ प्रदेश में नवंबर मेहने में उत्तर भारत से आने वाली थंडी हवा की वज़ा से थंड पढ़ने लगती है। लेकिन इस साल उत्री थंडी हवा पर दक्षिर भारत से लगतार आ रही कुछ गर्म तथा नम हवा भारी पढ़ गई। दक्षिर में लगतार बाडिस के कारण 36 गर के धिकांस हिस्सों में नवंबर के पूरे महने ठंड नहीं पड़ी। राजधानी रायपूर में नियुंतम तापमान सिर्फ दिन में 16 डिग्री तक पहुंचा वह भी महने के सुरुआती 5-4 दिनों में। इसके बाद राते लगभग गर्म गूजरी है और दोपहर में एयर कंडिशन तक चल रहे हैं जपनी प्रदेश के मैदानी और उत्री इलाकों में नवंबर के कई दिन 13 और 14 डिग्री वाले होते हैं। सरगुजा में तो कई बार तापमान 11 और 12 डिग्री तक उतर जाता है हाला कि मौसम विशे सग्यों के अनुसार भले ही पूरा महना लगभग गर्म गूजरा हो लेकिन 28 और 29 नवंबर की रात तापमान में कमी आएगी। हाला कि दिसंबर के सुरू से रात में ठंड बढ़ने लगेगी। मौसम विज्यानिकों का कहना है कि पिछले साल की अपेच्छा इस साल ठंड का पैटर्ण बदला हुआ है। इस साल ठंड धीरे धीरे बढ़ी और उसके बाद नमी वाली हवा आने पर रात का तापमान धीरे धीरे बढ़ा और ठंड कम हो गई। पिछले साल नौवंबर में ठंड अचानक बढ़ी थी इस साल ठंडी में तेजी से विद्धीन नहीं होने का प्रमुख वज़ा नमी युकत हवा आने के कारण प्रदेश में बदल रहे हालात है। नौवंबर में आमतर पर नौसम साफ रहता है और ठंड बढ़ती है इसके विद्रित हवा में नमी ज्यादा होने पर रात का तापमान बढ़ता है और ठंड कम हो जाती है। समुद्र से आने वाली हवा अपने सांथ नमी लाती है और इसी वज़ा से रात का तापमान बढ़ता है। इस साल नवंबर में 148 फिस्दी ज्यादा बारिस भी है, 21-26 नवंबर तक प्रदेश में 23 मिलीमिटर पानी गीरा। जबकि आउसत 9 मिलीमिटर है ज्यादा बारिस होने का तातपर्य यह है कि नमी यूपत समुद्री हवा का प्रभाव प्रदेश में ज्यादा रहा। रात के तापमान में विद्धी और ठन में कमी होने का या प्रमुख काराण है। लालपूर मौसम केंडर के मौसम वज्यानिक हपी चंद्रा के अनुसार सनिवार को प्रदेश में स्यूस्क हवा आने की संभावना है। अधिक्तम और नियुन्तम तापमान में विशेश परिवर्तन होने की संभावना भी बन रही है फिभी नियुन्तम तापमान में गिरावट का ट्रेज रहने की संभावना शुक्रवार को रायपूर में नियुन्तम तापमान 19.2 डिगरी रहा यह स्तमान इसे 4 डिगरी अधिक रात का तापमान दिसंबर से ज्यादा गिरना सुरूब हो जाएगा इसलिए रात में थंडी बढ़े लगेगी